ओम शांति। आज 18 अप्रैल 2024 है। शिव बाबा निराकार है, सत्य है और निराधार है, इसीलिए अपने बच्चों को भी निराधार बनाते हैं। बाबा यही कहते हैं, बच्चे निराधार बनो और एक बाबा को ही अपना आधार बनाओ। तो आइए, आज का Slogan भी निराधार बनाने की बात कह रहे हैं, अप्रभावित होने की बात कह रहे हैं। सुनते हैं आज का Slogan. किसी के प्रभाव में प्रभावित होने वाले नहीं, ज्ञान का प्रभाव डालने वाले बनो। प्रभाव में आना या प्रभावित होना, इसका अर्थ है बुद्धि का अटक जाना कहीं पर, किसी बात पर। जब बुद्धि किसी बात पर, चाहे वो अच्छी बात हो या बुरी बात हो, उसमें अटक जाती है, उसके आधार से चलने लगती है, तो बुद्धि प्रभावित हो जाती है, क्योंकि बुद्धि उस बात के आधार से चलना शुरू हो जाता है। बुद्धि आत्मा के आधार से नहीं चलती। आत्मा बुद्धि को चलाना चाहती है, लेकिन बुद्धि उस बात पर अटकी होने के कारण से उस बात के ही आधार से बुद्धि चलना शुरू हो जाती है। तो इसी को कहा जाता है प्रभावित होना। मान लीजिए उदाहरण के तौर पर कोई गुस्से वाली आत्मा ने मुझसे गुस्से से बात करी। पहले मैं नॉर्मल थी, खुश थी, अच्छी थी, स्थिति वाली थी, लेकिन जब उन्होंने गुस्से से मेरे से बात की तो मुझे भी गुस्सा आ गया। तो ये है प्रभावित होना। उसके गुस्से के स्वभाव और संस्कार से मैं प्रभावित हो गई, मेरी बुद्धि उस गुस्से वाले स्वभाव संस्कार पर अटक गई और मेरी बुद्धि उस गुस्से के आधार से चलने लगी और उसी आधार से मेरे भी बोल गुस्से वाले निकले, मेरी भी स्थिति हिलने वाले हो गए और मेरे भी जो संकल्प है वो भी गुस्से वाले हो गए। प्रभावित सिर्फ बुरे के साथ नहीं होते हैं, अच्छाई के साथ भी होते हैं। अगर किसी की बहुत विशेष विशेषता है, बोलने की विशेषता या कोई कला है नृत्य करने की या गीत गाने की या खाना पकाने की कोई विशेष विशेषता है, तो उस आत्मा के प्रति भी हम प्रभावित हो जाते हैं।
उसी के बारे में सोचेंगे, उसी की विशेषता का वर्णन करते रहेंगे और उसी के संग रहना चाहेंगे और उसी जैसा बनना चाहेंगे। बाबा इसको कहते हैं अमानत में खयानत लाना, क्योंकि इनकी जो विशेषता है वो भगवान की देन है, दाता की देन है। दाता को याद करने के बजाय उन आत्माओं को याद करना ये भी प्रभावित होना है। इसलिए बाबा ने कहा आज के Slogan में कि अप्रभावित होना है, किसी के प्रभाव में नहीं आना है। उसके लिए हमें ज्ञान की शक्ति से शक्तिशाली बननी पड़ेगी। ज्ञान माना नॉलेज, नॉलेज सिर्फ नॉलेज तक ही ना रह जाए, लेकिन नॉलेज को जब हम विजडम में परिवर्तन करते हैं तो हम उसे शक्तिशाली कहते हैं, तब हम विवेकवान कहते हैं। जब विजडम से हम कोई भी कार्य को करते हैं, देखते हैं, बोलते हैं, तो हम उस ज्ञान की शक्ति को यूज़ करते हैं और उस विजडम को जब दूसरों के साथ शेयर करते हैं, दूसरों को भी उस ईश्वरीय ज्ञान से हम प्रभावित कर सकते हैं। तो अपने आप को बुद्धिवान बनाएं, अर्थात ज्ञान का विवेक धारण करें, दूसरों को ज्ञान से प्रभावित करें, ना कि दूसरों के प्रभाव में या परिस्थिति के प्रभाव में आए। ओम शांति।